आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबर। नया संसद भवन बनाने में विपक्ष को भरोसे में क्यों नहीं लिया PM मोदी ने, शरद पवार ने पूछा सवाल। नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम को लेकर जंग छिड़ गई है। संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को नहीं बुलाए जाने से विपक्षी दल मोदी सरकार के खिलाफ निरंतर हमलावर है। कुछ विपक्षी दल ने उद्घाटन कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं होने का निर्णय लिया है। इस बीच शनिवार को NCP प्रमुख शरद पवार ने मोदी सरकार पर संसद भवन निर्माण के चलते भरोसे में नहीं लेने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा, मैं कई सालों से सांसद रहा हूं। हम अखबार में पढ़ते हैं कि एक नया संसद भवन बनाया जाएगा। इतना अहम फैसला लेते वक्त संसद सदस्यों को भरोसे में लेने की आवश्यकता थी। शरद पवार ने कहा कि भूमि पूजन के चलते भी किसी को आमंत्रित नहीं किया गया। अब संसद भवन बनाकर तैयार है। विपक्ष को भरोसे में लेना चाहिए था, इसलिए हम कुछ दलों के बहिष्कार करने के फैसले को स्वीकार करते हैं। बताया जा रहा है कि विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर ने दोनों गुटों की जगह चुनाव आयोग से SHIV Sena पार्टी के गठन की मांग की है। इस बारे में पूछे जाने पर शरद पवार ने कहा, इसका अर्थ यह है कि फैसला लेने की प्रक्रिया आरंभ हो गई है। वहीं देश के चार प्रदेशों में समान नागरिक संहिता कानून लागू किए जाने पर की चर्चा पर पवार ने कहा, यह गलत है। इस खबर में कोई सच्चाई नजर नहीं आ रही है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आपको बता दें कि देश में नए संसद भवन का 28 मई को उद्घाटन हो-, होने वाला है। PM नरेंद्र मोदी इस भवन का उद्घाटन करेंगे, मगर इस, अब इस खूबसूरत बिल्डिंग को लेकर देश में राजनीति छिड़ गई है। वे प्रधानमंत्री मोद-, मोदी की आलोचना कर रहे हैं। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सीएम ममता के हरित फटाका क्लस्टर प्रस्ताव पर पर्यावरणविदों की भी है तनी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने राज्य में हरित फटाका क्लस्टर बनाने का प्रस्ताव लाया है, जिसमें पटाखों की अवैध फैक्ट्रियों में कार्यरत श्रमिकों को समायोजित किया जा सके। इस प्रस्ताव से पर्यावरणविदों की भौवें तन गई है। पर्यावरणविदों को संदेह है कि पश्चिम बंगाल प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा लागू साउंड डेसिबल मानदंडों को देखते हुए मुख्यमंत्री का यह प्रस्ताव व्यवहारिक नहीं है। पर्यावरणविद और ग्रीन टेक्नोलॉजिस्ट सौमेंद्र मोहन घोष के अनुसार सामान्य पटाखे लगभग 160 डेसिबल ध्वनि पैदा करते हैं, जबकि हरे पटाखे 110 से 125 डेसिबल के बीच ध्वनि उत्पन्न करते हैं। उन्होंने कहा, हालांकि डब्ल्यूबीसी ने राज्य में पटाखों के लिए ध्वनि सीमा 90 डेसिबल निर्धारित की है। ऐसी स्थिति में सवाल यह है कि क्लस्टर कैसे बनाया जाए तो निर्धारित ध्वनि डेसिबल सीमा के भीतर ग्रीन पटाखों का निर्माण सुनिश्चित करेगा। पिछले साल अक्टूबर में डब्ल्यूबीसीसीबी के अधिकारियों के एक वर्ग ने भी राज्य के बाहर से आने वाले हरे पटाखों पर पश्चिम बंगाल में निर्धारित ध्वनि डेसिबल सीमा से अधिक शोर होने की आशंका जताई थी। घोष जैसे पर्यावरण विरुद्ध स्वीकार करते हैं कि अक्सर पटाखों से संबंधित उत्सर्जन के मुद्दों पर ध्वनि सीमा मानदंडों को बनाए रखने से संबंधित प्रवर्तन की उपेक्षा की जाती है। मुख्यमंत्री ने हरित पटाखा क्लस्टर की घोषणा तब की है जब पिछले दो हफ्तों के दौरान राज्य के विभिन्न हिस्सों में अवैध पटाखा इकाइयों में सिलसिलेवार विस्फोट हुए, जिसमें 20 लोगों की मौत हो गई। सबसे बड़ा हादसा पूर्वी मिदनापुर जिले के एगरा में 16 मई को हुआ था, जिसमें 12 लोगों की मौत हो गई थी। मरने वालों में अवैध पटाखा बनाने वाली फैक्ट्री का मालिक भी शामिल था। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। राजस्थान के सीएम की घोषणा, तूफान बारिश से मरे लोगों के परिजनों को 5-5 लाख रुपए देंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शनिवार को रेगिस्तानी राज्य में भारी बारिश और तूफान के कारण जान गंवाने वालों के पव-, परिवारों को 5-5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि टोंक जिले में गुरुवार को आंधी और भारी बारिश के कारण कम से कम 12 लोगों की मौत हो गई। मुख्यमंत्री ने मौतों पर दुख जताते हुए ट्विटर पर लिखा, प्रत्येक मृतक के परिजनों को 5-5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। गहलोत ने राज्य में आंधी बारिश और ओलावृष्टि से हुए नुकसान पर भी चिंता जताते हुए कहा कि राज्य सरकार द्वारा नुकसान का आकलन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पीड़ितों की हर संभव मदद की जाएगी। उन्होंने ट्वीट किया, राज्य के कई जिलों में आंधी और बारिश से हुए नुकसान का आकलन किया जा सकता है। राज्य सरकार पीड़ितों को हर संभव सहायता प्रदान करेगी। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV apps download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.